आज मैं हरिद्वार के अपने पत्रकार बंधुओं के माध्यम से इस बार के 21 जून के संदर्भ में हरिद्वार के गौरव की बात लेकर के आया हूं, राष्ट्र के गौरव की और योग के गौरव की बात लेकर के आया हूं। मैंने राजपथ से लेकर के फरीदाबाद और दुबई, अहमदाबाद में 5 लाख लोगों का कार्यक्रम, कोटा में दो, दो लाख लोगों का कार्यक्रम, अलग-अलग जगह मैंने 21 जून का दिन जब से घोषित हुआ तब से नए-नए विश्व कीर्तिमान बनाए हैं, नए-नए वर्ल्ड रिकॉर्ड बनाए हैं। इस बार एक नया विश्व कीर्तिमान International Yoga Day अर्थात 21 जून को हम हरिद्वार हर की पौड़ी पर बनाने जा रहे हैं। मैंने गंगा सभा से लेकर के, यहाँ के साधु समाज से लेकर के, हरिद्वार गंगा सभा से लेकर के, हमारे गंगा सभा के यहाँ पर आए हुए भी हैं भाई तन्मय जी, हमारे महामंत्री जी आए हुए हैं, सिद्धार्थ जी आइए आइए। और मैंने कहा भाई हरिद्वार के हम अंदर इस बार ये कीर्तिमान बनाने जा रहे हैं कि पूरे देश से लोग आएंगे, हरिद्वार, ऋषिकेश और आस पड़ोस के गांव से भी लोग आएंगे। इस बार का International Yoga Day देश की आध्यात्मिक राजधानी में हम हर की पौड़ी पर मनाएंगे, जिसमें पूरा हरिद्वार का पंडा समाज, ब्राह्मण समाज, यहाँ का साधु समाज और सर्व समाज वहाँ उपस्थित रहेगा। पूरे देश से श्रद्धालु आएंगे। हरिद्वार के लोगों को भी हम आमंत्रित करेंगे। बहुत दिन हो गए मुझे हरिद्वार की गलियों में घूमे, तो मैं स्वयं कनखल में, ज्वालापुर में, शिवाली नगर में, बीएचएल में जाऊंगा और जहां सकड़ी गलियां हैं वहां रिक्शे पर बैठ के जाऊंगा, और ज्यादा सकड़ी हैं तो साइकिल पर भी जाऊंगा। वो पुराने दिन जो 25 साल पहले, 27 साल पहले मैंने हरिद्वार में गुजारे, उन दिनों की याद करते हुए लोगों को आमंत्रित करेंगे और बच्चों से लेकर के, जवानों से लेकर के बुजुर्गों तक सब हर की पौड़ी पर जुटेंगे। और हर की पौड़ी पर दोनों तरफ का जो घाट है, लंबी लगभग 1 किलोमीटर तक की जो पूरी गंगा जी के दोनों तरफ की जो घाट है, उनकी शोभा अपने आप में निराली होगी। और सुबह 5 बजे से कार्यक्रम शुरू होगा, 8 बजे तक ये कार्यक्रम चलेगा। पूरी दुनिया की निगाहें International Yoga Day के ऊपर होती हैं कि भारत के ऋषियों की देन, विरासत पूरी दुनिया को योग है। योग कोई कर्मकांड नहीं, कोई पूजा पाठ की पद्धति नहीं, एक विज्ञान है, एक जीवन पद्धति है, एक चिकित्सा पद्धति है, एक साधना पद्धति है। आत्म साक्षात्कार से लेकर के, आत्मोपचार से लेकर के, ये विश्व के उपकार का एक बहुत बड़ा मंत्र है। World health, world peace, world harmony, world happiness के लिए योग से बेहतर कोई दूसरा तत्व नहीं है। योग यूनाइट करता है पूरी दुनिया को, भोग तोड़ता है, पूरी दुनिया को जोड़ने का काम योग करता है। लोग, कुछ लोगों के लिए देश एक बाजार होगा, हमारे लिए देश एक परिवार है। तो हम एक परिवार भाव से हरिद्वार की हर की पौड़ी से लेकर के पूरे देश के हर जिले में, हर तहसील में कम से कम हमारा लक्ष्य है पांच करोड़ लोगों को पतंजलि के कार्यकर्ता पूरे देश भर में योग कराएंगे और पूरा देश योग में बने। एक आध्यात्मिक व्यक्ति, परिवार, समाज, राष्ट्र, एक आध्यात्मिक भारत, एक आध्यात्मिक विश्व का निर्माण हो। इसके लिए इस बार का 21 जून का दिन बहुत महत्वपूर्ण होगा और ये गौरव इस बार 21 जून का हरिद्वार को हमने दिया है। बहुत लोगों का मन था और अंततः हमने भी कि यह हमारी कर्मभूमि है, यह हमारी आध्यात्मिक जन्मभूमि है उत्तराखंड, क्योंकि देह का जन्म चाहे हरियाणा के एक छोटे से गांव में किसान परिवार में हुआ हो, लेकिन मैंने गुरुकुल में अध्ययन के बाद अपने आध्यात्मिक जीवन की साधना और आध्यात्मिक सत्यों की अनुभूति गंगोत्री और ऊपर गोमुख में की, इसलिए मैं इसको अपने आध्यात्मिक जन्मभूमि मानता हूँ और इसके बहुत उपकार है मुझ पर। तो गंगा के किनारे उपहवरे गिरीणाम संगमे च नदीनाम धिया विप्रो अजायत, ये पावनी संस्कृति रही है हमारी और इस बार ये 21 जून का गौरव हरिद्वार को मिलेगा।